नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका ZNews की खास पेशकर जोतिश गुरू में, मैं हूँ आपका जोतिश गुरू शिरोमनी सहचे, मित्रू, बात करेंगे बच्चों की आखों पर लगने वाले मोटे मोटे चश्मों के विशे में, कि बच्चों की आखे कमजोर क्यों हो जाती ह और जब बच्चपन में ही बच्चों की आखे कमजोर हो जाती हैं, तो बड़े होने के बाद भी उनकी आखों पर दुश्प्रभाव क्यों बना रहता है तो मित्रो, आज से हम एक नई शुरुआत कर रहे हैं, पूरा सब्ता यानि की एक वीक बच्चों से संबंदित छोटी-छोटी समस्याओं का आपको समधान भी देंगे, निवारन भी बताएंगे, और क्या करना है छोटा-छोटा मंत्र जाप, वो भी बताएंगे इस सब्ता हम बच्चों से संबंदित आपको बहुत सारी जानकारी देने की कोशिश करेंगे आज रसोई घर की एक छोटी सी सामगरी, आपके रुके हुए धन की पैसे की प्राप्ती आपको बहुत जल्द करा देगी लेकिन शुरुआत कर लेते हर दिन की धरा, आज भी दिव्वे महमन की से ओम एंग नमहा, यह मंत्र दिखने में साधारन है इस मंत्र का मात्र 27 बार जाप करने से आपके बच्चों का मन शान्त हो जाता है आपके बच्चों का जो फोकस है, वो एकदम से जो है एकागर हो जाता है, मन एकागर हो जाता है तो बच्चे एकदम से फोकस्ड हो जाएं, उनका मन एकागर हो जाए, यही तो आपको चाहिए देखिए बच्चों से रिलेटेड तमाम जो जानकारियां हैं इस सप्ता आपको दी जाएंगी चाहे उनके गलत खानपान की आदत को लेकर हो चाहे उनके मॉबाइल ये लेप्टॉप या फिर किसी भी इलेक्ट्रोनिक एक्यूपमेंट को लेकर हो तो ये संपूर्ण सप्ता आपके बच्चों से जुड़ा रहेगा छोटे छोटे जानकारी छोटे छोटे उपाय आपको हम बताएंगे आगे के और बढ़ते हैं अवगत कराते हैं आज के पंचान से दिनांक एक दिसमबर 2022 दिन गुरुवार मार्क शीश मास शुकल पक्स की अस्टमी तिथी उपरान्त नवमी यानि कि सुभह के समय अस्टमी रहेगी और उसके बाद नवमी तिथी का कारम्ध हो जाएगा नक्षत्र होगा पूरुवा भादरपत चंद्रमा कुम्बराशी में संचरन करेंगी राहुकाल का समय नोट करिए दोपहर डेड़ बजे से तीन बजे के मत है इस दौरान कोई भी नयकारे शुरू बिलकुल नहीं करना है दिशा शूल होगी आज दक्षिन दिशा यानि कि दक्षिन दिशा की और यात्रा बिलकुल ना करें विशे की और आते हैं और आपको बताते हैं कि आपके जो छोटे छोटे बच्चे हैं उनकी आँखों पर इतनी कम मुम्र में चश्मा क्यों लग जाता है ये बताने का प्रियास करते हैं देखिए सूरिये और शुक्र को मुख्य रूप से आँखों का कारक माना गया है जो हमारा वीजन होता है जो नेत्र की जोती होती है द्रिस्टी होती है उसका मुख्य रूप से शुक्र कारक होता है सूरिय और शुक्र यदि नीच राशी में हो जाए सूरिय तुलय राशी में चला जाए शुक्र कन्य राशी में आ जाए तो ये मान के चलिएगा ये दोनों ग्रहों के पीडित होने से आँखों की समस्या निश्चित तोर पे होगी और कुंडली का दूसरा भाव आपकी राइट आई है कुंडली का बार्मा भाव आपकी लेफ्ट आई है तो कुंडली के दूसरे या बार्मे घर में पापी ग्रह बैठ जाएं उन पर दस्टी डालें, नजर डालें तो आपके आखों की पीड़ा आपको बहुत परिशान करेगी ये समझ लीजिए सूर्य को दाएं, चंद्रमा को बाएं आख का कारक कहा गया यानि कि जो राइट आई है वो सूर्य है और लेफ्ट आई आपका चंद्रमा है अब इन दोनों ग्रहों के ऊपर भी यदि पापी ग्रहों का प्रभाव हो गया तो नेत्र पीड़ा होना निश्चित है और धीरे धीरे आपकी नजर कमजोर हो सकती है आपको ओपरेशन कराना पर सकता है सूर्य है कुंडली के छटे भाव में आ जाए आठमे भाव में आ जाए पीडित हो जाए तो व्यक्ति उम्र भर आखों की समस्याओं को जहलता है ये भी समझ लीजिए दूसरी या बार्मे घर में शनी और मंगल की कंजंक्शन हो जाए युति हो जाए तो इन दौनों पापी ग्रहों का एक साथ में यानी की दूसरे घर आपकी राइट आई में बार्मा घर आपकी लेफट आई में कहीं भी इन दोनों ग्रहों की युति हो गई तो मान के चलिए हर तरीके से आपकी आँख पर चोट भी लग सकती है और नेतर जोती भी कम हो जाएगी तो वह ये छोटे छोटे ग्रहों की जो योती है ना ये बहुत खतरनाक होती है परिशान कर देती है लेकिन आप अपने बच्चो की छोटी-छोटी आदतों में सुधार कर दीजिए आपको बताते हैं वो कौन सी आदत है सबसे पहले क्या करेंगे? सबसे पहले आप अपने बच्चों को कहें कि वो रात्री में देर तक ना जागे चंदरमा पेडित होता है और दूशित खानपान से उनको बचाईए बाहर के खानपान से बचाईए अक्सर आपके पास समय का अभाव होने के कारण आप ही कह देते हैं बच्चों से कि आप भार से खाना ओडर कर दीजिए तो ये बिलकुल गलत है संभव हो तो जंक फूड से आपको बहुत ज़्यादा परहज करना है बचिये इससे ज़्यादा तर फल सबजियों का सेवन करिए फलों का जूस पीजिए, सबजी का जूस पीजिए फलों को काट कर थोड़ा रख लीजिए, खा लीजिए इस तरीके से छोटी छोटी आदतों में आप परिवर्तन जरूर लेकर आईए रात का बासी खाना भूल कर भी ना आप खाएं ना अपने बच्चों को खिलाएं आज कल लोगों के पास समय का अभाव है माता-पिता बहुत जल्दी में होते हैं और रात्री में ही भोजन तयार करके रख देते हैं और सुबह जो है वो टिफिन अपने बच्चे को पेक करके देते हैं तो ये बिल्कुल गलत है रात में अपने सिराने रखे हुए पानी का सेवन भूल कर भी ना करिये ये नकारात्मकता से एकदम भर जाता है, इसे हटाईए, रात में अपने सिराने, मुबाइल, लैप्टॉक या कोई भी इलेक्ट्रोनिक समान आपको अपने सिराने से हटा देना है, बिल्कुल नहीं रखना, ये ऐसा करना भी आपकी आखों के लिए, आपकी सिहत के लिए बह ते तो ये बिल्कुल नहीं करना है, हलके ब्राइट या फिर वाइट रंका आपको इस्तिमाल करना है, आए जानते हैं मेश व्रश में थुनकाहार, मेश राशी, आपका दिन दुपैर के बाद अच्छा रहेगा, किसी भी जरूरी काम को निप्टा ले, अपनी बात किसी प पर नाथोपे, मीठी वस्तू का दान करें, शुबरंग होगा पीला, व्रश वराशी, अपनी बात किसी से जवर्दस्ती ना मनवाएं, भाग्य आपका साथ जरूर देगा, रुके हुए कारिये पूरे होने का योग दिखाई दे रहा है, जरूरत मंद लोगों को वस्त्र क दान करें, शुबरंग होगा आस्मा, मिठुन राशी, किसी भी तरीके से जूट का आपको सारा नहीं लेना, वहन बहुत सावधानी पूर्वक आप चलाईएगा, किसी की मदद दोपहर के बाद जरूर करें, आज के दिन पक्षियों को दाना जरूर खिलाएं, शुबरंग होगा गेरुआ, तो मित्रों हमने आपको उन ग्रहों की यूती से अवगत कराया, जिन ग्रहों की यूती आपकी आखों की समस्या को बढ़ा देती है, आख पर चोट लगा देती है, और आपकी बच्चों की आखों पर मोटा चश्मा बहुत जल्द लग जाता है, ये तो हम प्रते दिन सुभह के समय आपको जल्दी उठना है एक तामबे के लोटे में शुद्ध जल भरें जल में थोड़ी सी रोली थोड़ा सा गुड और गुलाब के फूल की पत्तियां आपको डालनी है अब दोनों हातों से उगते हुए भगवान सूरिय नारायन को ग्रणी सूरि जय नममंत्र का जाब करते हुए बोलते हुए यह जल धारा आप अरपित करेंगे जल की जो धारा होगी जब आप भगवान सूरिय को अरपित करेंगे उस जल की धारा में आपको एक चमक दिखाई देगी एक शाइन दिखाई देगी तो उस शाइन पर उस चमक पर आपको पुद्यान किंद्रित करना है। गाजर, खटेफल, सबजियों का सेवन आपको जरूर कराना है। तो ये छोटी-छोटी जो सावधानिया आप अपनाएंगे, आखों की समस्या कम भी होगी और इसका ये इंपक्ट और फर्क आएगा कि नंबर आपका ज़्यादा बढ़ेगा नहीं। तो इन छोटी-छोटी आदतों को परिवर्तित करके, इन सावधानियों को अपना के, आप पर और आपके बच्चों पर इतना फर्क जरूर आजाएगा, इतना प्रभाव जरूर आजाएगा कि उससे ज़्यादा नेतर जोती कमजोर बिलकुल नहीं होगी। आईएगा जानते हैं करक सिंग कन्या का हार। करक राशे, मन की सारी इच्छाएं पूरी होंगी, अपने खान पान का ध्यान रखें, करियर में बदलाव का योग बना हुआ है, जरूरत मंद लोगों को चावल का दान करें, शुबरंग होगा लार। सिंग राशे, अपने क्रोध पर नियंतरन रखें, शाम तक समय आपके अनुकूल रहेगा, घर की उत्तर दिशा को बिलकु साफ रखिएगा, आज के दिन गुड का दान जरूर करें, शुबरंग होगा मरूर। कन्यराशे, नौकरी के लिए आवेदन जरूर करना है, शाम तक जरूरी काम जो भी हैं, आपने प्टा लीजिए, मन की इच्छाएं पूरी होगी, जरूरत मंद लोगों को दवा का दान करें, शुबरंग होगा जब होगा। मित्रोब आपके प्रश्णों का जवाब देते हैं, हर दिन आप अपने प्रश्ण जोतिजगुरु की हेल्प लाइन नमबर 964-333-3344 पर जो साजा करते हैं, अब वो समय आ गया है कि उन प्रश्णों का जवाब दिया जाए। पहले दर्श्ण जुड़े हैं अनिकेट सिंग, मेरट से, बहुत स्वागत है आपका, कोई काम पूरा नहीं होता और धन की कमी रहती है, कोई उपाय बताए। विवार के दिन नमक का सेवन बिल्कुल ना करें और अपने घर की पूरुवदिशा को बिल्कुल साफ रखें। दूसरे दर्शक जुड़े हैं गितेश शर्मा आगरा से, मेरा भविश्यक कैसा रहेगा, सरकारी नोकरी लगेगी या नहीं कोई को पाय बताए। ये तेश, अपनी आर्थिक स्तिथी को अच्छा करने के लिए, शुकरवार के दिन शाम के समय देवी लक्ष्मी को गुलाब के फूलर पित करें। प्रशाशनिक सेवा में जाने के लिए अपनी पढ़ाई पर जरूर ध्यान दें। प्रशाशनिक यानि की जो एड्मिस्टेशन डिपार्टमेंट है वहाँ पर आप जा सकते हैं और सूर्य चालिसा का आप पार्ट करिएगा। हर अमावस्य के दिन पित्रों के नाम से जरूरत मंद लोगों को अन्न का दान करें। तो मित्रों आपके मन में भी अदी कोई प्रशन हैं तो आप अपना प्रशन जोतिश गुरू के हेल्प लाइन नंबर पर जरूर साजा करें। आईए जानते हैं तुला वरिष्चिक धनू का हार। दुला राशी रिष्टों में परेशानी हो सकती हैं। सोभह के समय उठने का प्रयास करें। आज किसी को धनूधार ना दें। उगते हुए भगवान सूरिय के दर्शन करें। शुबरंग होगा नीला। प्रिष्चिक राशी ओपहार मिलने का योग बना हुआ है। अपने बौस से किसी भी बात पर वादविवाद हो सकता है तो बच्चियेगा। उनसे किसी तरीके से ना उच्चें। अपने निड़ें बहुत सोच समझ कर लें। सफेद वस्तू का दान सर्वत्तम होगा, शुबरंग होगा लार। धनुराशी, परिवार में खुशी का माहूल रहेगा। किसी महमान के आगमन का योग है। रुका हुआ धन मिलने का योग बना हुआ है। पीली वस्तू का दान जरूरतमंद लोगों को जरूर करे। शुबरंग होगा ना रखे। मित्रो बात करते हैं उनकी जिनका आज जन दिन हैं। तो जिन लोगों का जन दिन हैं उन्हें धेरोशुक कामना। जोतिश गुरू आपके उत्तम सुक समरद्धी की कामना इश्वर से करते हैं। मित्रो यह वर्ष आपके स्वास्ते, व्यापार और आजिविका के लिए उत्तम परिनाम लेकर आ रहा है। इस वर्ष की शुरूआत में ही खासी जुखाम की समस्या आपको परिशान कर सकती हैं। तो बचिएगा। इस वर्ष निवेश किये हुए कारियों से आपको लाब जरूर होगा। धन स्वास्ते और रोजगार की बहुत सारी समस्याओं को खत्म करने के लिए सुभह के समय सूर्य चालिसा और सूर्य इस्तोत्र का पाठ जरूर करें। तो जिन लोगों का आज जन दिन हैं उन्हें धिरो शुपकाम। मकर राशी अपने घर में समय बिताएं तो बेतर होगा। समय पढ़ने पर अपने रिष्टेदार की मदद जरूर करें। आज धन किसी को उधार ना दें। किसी कन्या के विवा में कुछ मदद जरूर करें। शुबरंग होगा जमुन। कुम्ब राशी अपने गुरू का आदर करें। जल्द बाजी में कोई लापरवाही बिल्कुल ना करें। शाम तक समस्याओं का समाधान निकल जाएगा। खिचडी का दान करना सर्वोतम होगा, शुबरंग होगा नीला। मीन राशी, कारियों को समय पर करने की आदर डालें। उधार दिया हुआ धन वापिस मिलेगा। जरूरतमंद बच्चों की मदद करें। केसर चंदन का दान करना शुबरहेगा, शुबरंग होगा पीडा। मित्रोब सफलता का अच्चूक महाउपाई आपके साथ साजा करते हैं, जिसको अपनाने के बाद आपको सफलता मिल जाती है। क्या करना है महाउपाई? एक सफेद जनेऊ अपने मन की कामना बोलते हुए, हनुमान जी को राइट हैंड यानि की दाएं हाथ से अरपित कर दीजिए, अपनी कामना बोलिए, आपका हर कारिय निस्चित तोर पर उनके परमाशिरवाद से सफल होगा। बात करते हैं अपनी माताओ बेहनों की सेहत और उनके सम्मान यानि की रेस्पेक्ट। पूरिये को अरपित करें, उस जल का छीटा आप अपने माते पर मस्तक पर करें, आप हर जगे सम्मानित भी रहेंगी और कुंडली का ब्रहस्पती भी मजबूत बना रहेगा। अब बात करते हैं रसोई घर के उस अच्चूक महा उपाय की जिसको अपनाने के बाद आपके रुके हुए पैसे की प्राप्ती आपको बहुत जल्द हो सकते हैं। आज रसोई घर से हम आपके लिए लेकर आए हैं साबुत धनिया कैसे प्रयोग मिलाना हैं। बई एक मुठी साबुत धनिया आप अपने माथे से स्पर्श कराएं और बहते जल्में प्रभा कर दें। मातर इतना सा करने से आपके रुके हुए पैसे की प्राप्ती का प्रबल्योग जरूर बनेगा। तो मित्रो हमने आपको बताया कि बच्चों की कम उम्र में ही मोटा चश्मा उनकी आँखों पर क्यों लग जाता है। और उससे बच्चने का महा उपाय क्या है, क्या सावधानिया बरत्नी है, क्या आपको महा उपाय अपना ना है। जिससे या आँखों की समस्य आपको ज़्यादा परिशान ना करें। मित्रो अगले अंक में बच्चों से संबन्दित हम बताने वाले हैं यदि वो गलत खानपान के चक्कर में पड़ गए हैं। बिलकुल ना घबराएं, जो तिस गुरू के चोटे-चोटे उपाय उनको सही मार्क पर भी रखेंगे और उनकी खानपान की आदतों में सुधार भी करेंगे। तो मित्रो तब तक के लिए जुड़े रहेगे, जीनियूस के साथ, नमस्कार।